Hello viewers, welcome to my channel simple and easy classes. आज का टॉपिक है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन एग्जाम में कुछ इस तरह से पूछा जाता है, discuss the structure of haemoglobin, explain its role as an oxygen carrier. मतलब हीमोग्लोबिन का आपको स्ट्रक्चर बताना है और आपको ये बताना है कि इसका क्या रोल है ऑक्सीजन कैरी करने में या ऑक्सीजन कैरियर की तरह। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन एक कॉन्जुगेटेड प्रोटीन है। इसका मॉलिक्यूलर वेट 64,500 होता है। ये कॉन्जुगेटेड प्रोटीन हो गई और इसका वेट 64,500 है। यह क्रोमोप्रोटीन है। यह दो पदार्थों से मिलकर बनी होती है, हीम तथा ग्लोबिन। हीम एक मटेलोपोर्फिरिन है तथा जो ग्लोबिन है वो एक प्रोटीन है। हीम मटेलोपोर्फिरिन और ग्लोबिन प्रोटीन है। ये दो शब्दों से मिलकर बनेगा, ग्लोबिन एंड हीम। तो ये आपस में मिलाकर बनाएंगे हीमोग्लोबिन। हीम का structural formula C thirty four H thirty two N four O four F E होता है। C thirty four H thirty two N four O four F E, ये हीम का स्ट्रक्चरल फार्मूला है। यहाँ हीम और ग्लोबिन के बारे में हम अलग-अलग पढ़ेंगे और फिर देखेंगे कि ये आपस में मिलके किस तरह से हीमोग्लोबिन बनाते हैं। तो ये हीम का स्ट्रक्चरल फार्मूला हो गया। इसमें two propyl carboxylic group and two ethynyl group होते हैं। दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होंगे और दो इथेनल ग्रुप होंगे। इसमें चारों पायरोल साइकिल मिथाइल ग्रुप द्वारा एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। इसमें चार पायरोल साइकिल होती हैं जो एक दूसरे से मिथाइल ग्रुप के द्वारा जुड़ी रहती हैं। इसमें सेंटर में बिल्कुल बीच में आयरन प्रेजेंट होता है और ये जो आयरन होता है जब ये plus two oxidation state show करता है तो इसे हीम या प्रोटोहीम कहते हैं। मगर जब ये plus three oxidation state show करता है तो इसे प्रोटोपोर्फिरिन या हीमिन कहते हैं। हीम का जो स्ट्रक्चर था वो विलस्टेटर और फिशर ने दिया था। विलस्टेटर एंड फिशर। ग्लोब, अब हम पढ़ेंगे ग्लोबिन के बारे में। ग्लोबिन प्रोटीन में फोर पॉलीपेप्टाइड चेन्स होती हैं। ग्लोबिन में फोर पॉलीपेप्टाइड चेन होंगी जिसमें से टू अल्फा और टू बीटा चेन होती हैं। जो अल्फा चेन होती है उसमें 141 अमीनो एसिड्स होते हैं और जो बीटा चेन होती है उसमें 146 अमीनो एसिड्स होते हैं।
चार पॉलीपेप्टाइड चेन होंगी, two alpha two beta. Alpha में one forty one अमी one forty one amino acids और बीटा में one forty six amino acids होते हैं। चारों हिस्टि चारों चेन में हिस्टिडिन यूनिट होती है। ये जो चारों हैं हमारे, इन चारों चेन्स में हिस्टिडिन यूनिट होगी तथा हर हिस्टिडिन यूनिट पे एक एक इमाइडेजोल साइकिल होगी। हर हिस्टिडिन यूनिट पे एक एक इमाइडेजोल साइकिल होती है। अब हीमोग्लोबिन किस प्रकार से बनता है? तो प्रत्येक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल में चार हीम ग्रुप वन ग्लोबिन की सरफेस पर जुड़े होंगे। चार हीम के मॉलिक्यूल होंगे और एक ग्लोबिन का मॉलिक्यूल होगा और इसकी सरफेस पर यानी कि इसके नीचे तल की साइड पर जुड़े रहेंगे ये। हीम के मॉलिक्यूल का आयरन कोऑर्डिनेशन बॉन्ड द्वारा इमाइडेजोल के नाइट्रोजन से जुड़ा होता है। हीम का आयरन और ग्लोबिन का इमाइडेजोल है, इमाइडेजोल के नाइट्रोजन से कोऑर्डिनेशन बॉन्ड के द्वारा जुड़ा रहता है। यह आप देखेंगे, ये है आपका ग्लोबिन, ग्लोबिन की ये इमाइडेजोल है, ये आप जो देख रहे हैं ये इमाइडेजोल है, ठीक। इस इमाइडेजोल पे हिस्टिडिन यूनिट्स हैं। अब इसमें नाइट्रोजन है, ये नाइट्रोजन हो गया। तो हमने क्या पढ़ा था कि आ, हीम का आयरन, ये हीम है, हीम का आयरन, हीम का आयरन हो गया, ये ग्लोबिन के इमाइडेजोल के नाइट्रोजन से कोऑर्डिनेशन बॉन्ड के द्वारा जुड़ा रहता है। तो आप यहाँ देखेंगे कि ये जो बॉन्ड आपको दिखाई दे रहा है ये कोऑर्डिनेशन बॉन्ड है। आयरन का इमाइडेजोल के नाइट्रोजन से कंपोजिशन हो जाता है। हीम का ग्लोबिन से कंपोजिशन, मैंने आपको बताया था कि जो ग्लोबिन होता है वो चार हीम की सरफेस से जुड़े रहते हैं, एक ग्लोबिन। तो ये देखेंगे आप यहाँ, ये इसकी सरफेस से जुड़े हुए हैं ग्लोबिन जो है। तो हीम का ग्लोबिन से कंपोजिशन इस तरह से करके होता है। अब मैंने आपको ये बताया था कि आयरन दो तरीके की ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, एक प्लस टू और एक प्लस थ्री। तो जब ये plus two oxidation state show करेगा तो इसे हीम बोलेंगे। ये यहाँ सेकंड का मतलब है यहाँ पे टू ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, और यहाँ थर्ड का मतलब है कि ये थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। तो ये इस तरह से इसका स्ट्रक्चर हो जाता है। फंक्शन, इसका एग्जाम में सबसे ज़्यादा फंक्शन ही पूछे जाते हैं, तो आप इसे बहुत अच्छे से पढ़िएगा। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से बाइंड होकर अनस्टेबल ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। यह ऑक्सीजन से बाइंड होगा तो अनस्टेबल हो जाएगा और ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाएगा। यह ऑक्सी हीमोग्लोबिन बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में पहुंचकर ऑक्सीजन को फ्री कर देती है।
यह ऑक्सीजन डिफरेंट टिश्यूज़ में मायोग्लोब सॉरी में बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ को कंप्लीट करती है। पहले क्या करेगी? हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से बाइंड होगी, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बन गई, फिर सभी पार्ट्स में पहुंचकर ऑक्सीजन को छोड़ देती है। जब सभी पार्ट में ऑक्सीजन को ये छोड़ देती है, उसके बाद जितनी भी बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं वो इसी के द्वारा हो जाती हैं। हीमोग्लोबिन बॉडी में ऑक्सीजन कैरियर की तरह वर्क करता है। ऑक्सीजन लंग्स से बॉडी के सभी पार्ट्स में हीमोग्लोबिन के द्वारा ही पहुंचती है। हीमोग्लोबिन के बॉडी में मेन टू फंक्शंस हैं। हीमोग्लोबिन का आयरन एटम ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ बॉन्ड बनाकर ऑक्सीजन को लंग्स से मसल्स में पहुंचाता है। हमारे मसल्स में जो ऑक्सीजन पहुंचती है वो हीमोग्लोबिन के द्वारा ही पहुंचती है। यहाँ ऑक्सीजन मायोग्लोबिन को दे दी जाती है। हमारे जो मसल्स होते हैं उस मसल्स में ही हमारी मायोग्लोबिन होती है। तो जब ये हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को मसल्स में पहुंचाती है तो मसल्स में जाने के बाद ये जो ऑक्सीजन होती है मायोग्लोबिन को दे दे दी जाती है। हीमोग्लोबिन टिश्यू से CO2 को कुछ अमीनो एसिड से बॉन्ड बनाकर लंग्स तक पहुंचाता है। हीमोग्लोबिन का जो टिश्यू होगा वो CO2 को कुछ अमीनो एसिड से बॉन्ड बनाकर लंग्स तक पहुंचाएगा। मतलब यहाँ से हमारा जो ऑक्सीजन है वो हार्ट से लंग्स से सभी पार्ट्स में पहुंच रहा है और जो CO2 है यानी कि हमारी इम्प्योर ऑक्सीजन वो वापस से इसी के द्वारा हमारे लंग्स में आ जाती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.